Good morning students, myself Devesh and you are watching channel Xplain. तो आज हम करवाने वाले हैं CLASS 10th Hindi की जो आपकी बुक है क्षितिज भाग दो। क्षितिज भाग दो का पाठ नंबर है पंद्रह, स्त्री शिक्षा के विरोधी कृतकों का खंडन। मैंने जैसे बताया पाठ पंद्रह स्त्री शिक्षा के विरोधी कृतकों का खंडन। तो आइए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। आपको इस चैप्टर की पूरी व्याख्या जो है अभी हम आपको समझाएंगे। ये जो पाठ है इनके लेखक का नाम है महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित ये काफ़ी मज़ेदार पाठ है। इनका जन्म सन 1864 में ग्राम दौलतपुर जिला रायबरेली उत्तर प्रदेश में हुआ था। परिवार की आर्थिक स्थिति अच्छी न होने के कारण ही स्कूल शिक्षा प्राप्त करने के बाद इन्होंने रेलवे में नौकरी कर ली। बाद में नौकरी की इस्तीफा देकर सन 1903 में प्रसिद्ध हिंदी मासिक पत्रिका संस्कृति का संपादन करना शुरू करा। 1920 तक उसने जुड़े हुए थे। सन 1938 में इनका जो है देहांत हो जाता है। और इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनमें से काफ़ी सारी रचनाएं जो हैं काफ़ी प्रसिद्ध हैं, जैसे कि निबंध संग्रह, जो इनकी रचनाएं निबंध संग्रह जिसमें रज्ञस, रंजन, साहित्य शिखर, साहित्य संदर्भ, अद्भुत आलाप जैसी इन्होंने काफ़ी सारी निम्नलिखित बेहतरीन रचनाएं करी हैं। अन्य कृतियों में इनकी संपत्ति शास्त्र, महिला मोद अत्यधिक ऐसी जैसी काफ़ी रचनाएं हैं। कवियों में अगर कविताएं की बात करें तो द्विवेदी काव्यमाला, इन्होंने अपने नाम से एक द्विवेदी काव्यमाला लिखी गई है। तो आइए अब चैप्टर को चालू करते हैं जिनको इन्होंने लिखा है। तो चैप्टर का नाम है जैसे स्त्री शिक्षा के विरोधी कृतक का खंडन। अब यहाँ पर जो स्त्री शिक्षा के विरोधी हैं वो कौन है जिनके बारे में द्विवेदी जी आपको बताना चाहते हैं, तो आइए देखते हैं। द्विवेदी जी की ये प्रमुख रचना की विशेषता करी गई है तथा वह समय एवं परिस्थिति के अनुसार अपने विचारों को परिवर्तित करते रहते हैं। जैसे लड़कियों की शिक्षा के प्रश्न में एवं विचार पर तर्क सकारात्मक थे। उनकी मान्यता थी कि लड़कियों को शिक्षा प्रारंभिक काल से ही आवश्यक थी, जिसे समय-समय पर कुछ परख प्रबुद्ध प्रबुद्ध लोगों के अनुभव के द्वारा किया जाता है। उनका लेख स्त्री शिक्षा विरोधी कृतकों का खंडन एक शोध परख लेख है। शोध परख मतलब होता है कि दूसरों को ध्यान दिलाने वाला, उसको ज्ञान प्रकाशित करने वाला लेख है, दूसरों की जो सोच है उसको बदलने वाला। इसमें उन्होंने परंपराओं के सुधार को आवश्यक माना है तथा साथ ही नारी शिक्षा के आवश्यकता आवश्यकता पर विशेष बल डाला है। इस पाठ में उन्होंने प्रखर तर्की तथा क्षमता का भी पता चलता है। लेख का सार इस प्रकार है। पाठ का सार: जब पढ़े लिखे लोगों द्वारा स्त्री शिक्षा के कार्यों में अनेक कृतिकों द्वारा निंदा करी जा रही थी तो लेखक दुखी हो उठता है।
इन सभी शिक्षित लोगों में से वो शामिल हो जाता है तथा उसके बाद वो कहता है, जो धर्मशास्त्र के ज्ञाता तथा शिक्षक, विचारक या समृद्ध पथदर्शक आदि हैं। लेखक का विचार है कि संस्कृत के नाटकों में पढ़ी लिखी या कुलीन स्त्रियों के गंवारों की भाषा का प्रयोग करते हुए दिखाया गया है। स्त्रियों को शिक्षित करना तथा अन्यथा अन्यथाकार समझा गया है। अगर स्त्रियाँ पढ़ लिख लेंगी तो उनको अशिक्षित माना जाएगा, ऐसा वो पुराने ज़माने में सोचते थे, सोच रखते थे। शकुंतला का उदाहरण इसी रूप से दिया गया है तथा वह अपने दुष्यंत में काफी कठोर, अब वो एक शकुंतला के उदाहरण देती है कि शकुंतला का उदाहरण दुष्यंत काफी कठोर शब्द कहे थे, लेकिन उसके तर्क देता तथा विद्वानों द्वारा ऐसा ये कहना गलत है। क्या उसे सुरक्षित नारी प्राकृत भाषा नहीं बोल सकती? बद बल्कि बद्ध से लेकर भगवान महावीर तक उन्होंने अपने उपदेश तथा प्राकृतिक भाषाओं में ही दिए हैं। तो क्या वह अपढ़ एवं गवार थे? इतने समृद्ध प्राकृतिक साहित्य तथा रचनगढ़ता के एक क्या गवार थे? अब वो इनके बारे में लोगों से पूछते हैं, आज की क्या सुरक्षित व्यक्ति आपसी में बातचीत तथा क्षेत्रीय भाषा मराठी, बंगाली एवं कन्नड़, मलयालम आदि से करते हैं, क्या वो गवार हैं? इन सब का उत्तर है नहीं। अब वो इन सब का उत्तर बताते हुए लोगों को कहते हैं कि लोग जो भाषा सीखते हैं, लोग जो बोलते हैं, उनके माध्यम से फिर तो सारे ही गवार होने चाहिए, मगर ऐसा नहीं है। जिस समय नाटक शास्त्र में नाटकीय संबंध नियम बनाए थे, उस समय सर्वजन की भाषा संस्कृत न थी। अंत उन्होंने स्त्रियों तथा सम्मान में जैसे भाषा प्रकृति रखी एवं पढ़े लिखे की भाषा संस्कृत लेखक तथा आर्किटेक्ट तर्क देता है और शास्त्रों में बड़े बड़े विद्वानों के ऊपर चर्चा मिलती है। किंतु क्या वह सीखने में स्तब्ध और कोई नहीं बल्कि पांडुलिपि आज भी मिलती है। यदि उसी प्रकार ये चिन्ह भी समय समय के लिए बालिका तथा आगे विद्यालय की जानकारी नहीं मिलती है, तो क्या अर्थ यह नहीं है कि स्त्रियाँ गंवार थी? लेखक विविध तथा काले में अनेक स्त्रियाँ शिला विद्या एवं बौद्धकालीन स्त्रियों के अनेक उदाहरण देकर उन्हें अशिक्षित होने के लिए पुष्टि करता है। द्विवेदी जी ये कहते हैं कि जब उनके विचार से स्त्रियों को नाच गान, फूल चुनने, हार एवं आदि आला की आज की आज़ादी मिल जाती है तो वह विश्वास एवं तर्क दोनों पर ही लापरवाही करती हैं और शिक्षा नहीं दी जा सकती और इस तरह से लोग जो है महिलाओं को शिक्षा नहीं दिला सकते, वो इस तरह तर्क करते हैं। उपयुक्त तर्कों के अलावा लेखक समाधीन ढंग से कहते हैं कि यदि मान लिया जाए कि प्राचीन काल में स्त्रियाँ जो है अनपढ़ थी, तो हो सकता है कि आगे वाले समय में पढ़ने वाली आवश्यकता ही ना रहे, किंतु समय में वर्तमान की मांग के अनुसार स्त्रियों को आश्वेष तथा आवश्यक शिक्षा करना चाहिए। अब वो बोलते हैं कि किस तरह से लेखक जो बताते हैं स्त्री के प्रति लोगों के मन में क्या भाव चलते हैं जो समाज को दिखाते हैं। लेखक दिकानयूसी विचारधाराओं एवं विद्वान से कहते हैं कि उनकी पुरानी मान्यताओं को उभरकर सोच को न्यायित के पालन में लाना चाहिए और सोच को बदलना चाहिए, जिसके कारण महिलाओं को भी पढ़ाया जा सके। इस संदर्भ में वे कहते हैं कि पुराणों में लिखी हुई स्त्रियों के हवाले मांगते हैं और श्रीमद् भगवत गीता दसम स्कंद जैसी अनेकों उद्धर्ता एवं तीरों नापना अध्ययन का पढ़ना पढ़ना चाहिए और रुक्मणी हरण की कथा चाहिए। और वो बोलते हैं कि हमें रुक्मणी हरण और भगवत गीता और दशम स्कंद ऐसी जैसी काफ़ी सारी अच्छी पुस्तकों को पढ़ना चाहिए जिसमें स्त्री के बारे में गुण उसके बताए गए हैं। उसने रुक्मणी का एक लंबा चौड़ा एकांत में लिखकर श्री कृष्ण को भेजा था तथा इस प्रकार की प्रतिकृति ना करी थी। लेखक आगे कहते हैं कि अन्यथा अनर्थ कभी नहीं पढ़ना चाहिए। वो सीता, शकुंतला आदि के प्रसंग का उदाहरण देते हैं जो उन्होंने अपने अपने पतियों को कहे थे। इसके लिए इसका सार के रूप में कवि कहते हैं कि दकी यासुनी तथा विचारों को आगे निकलकर देश काल में मांग के अनुसार सबको शिक्षित करने का प्रयत्न भी करना चाहिए। स्त्री शिक्षा को प्राचीन प्राचीन मान्यताओं का हवाला देकर उसे स्त्री से वंचित करना यह तो एक बहुत बड़ा मानसिक भ्रम है। अब वो चाहते हैं अगर स्त्रियों को मानसिक भ्रम जो दिया जाए, अगर उनको पढ़ाई से दूर किया जाए तो वो एक तरह का भ्रम या छलावा कहलाता है। यहाँ पर बहुत सारे जो बड़े बड़े अक्षर या शब्द आए थे उनको मैं आपको बता दूं। सुरगर्मी मतलब अच्छी तरह से चलने वाला, कुर्तक मतलब होता है अनिष्ट तर्क, कुम्रगामी मतलब बुरी तरह से चलने वाला, वेदांतवादिनी वेदांत दर्शन पर बोलने वाली, प्रगल्य मतलब प्रीति भावना, विज्ञ समझदार और खंडन मतलब किसी चीज को पूर्ण रूप से अलग कर देना ढंग से। तो I hope आपको वीडियो समझ आ गई होगी, चैप्टर सारा समझ आ गया होगा। यहाँ पर आपका चैप्टर जो है वो पूरा खत्म हो जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। अभी के लिए इतना ही। Thank you and bye bye.